नमस्कार, RIM Defence Academy के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज अपन बात करेंगे rajasthan police sub inspector interview की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए, जिसमें लगातार मेरी ये सीरीज के रूप में क्लासेस चल रही है और आज उसमें आपका टॉपिक है पुलिस विभाग से संबंधित चर्चा। अर्थात interview के अंदर आपसे पुलिस डिपार्टमेंट के बारे में क्या-क्या चीजें पूछी जा सकती हैं, क्या-क्या चीजों की आपको तैयारी करनी है, तैयारी कैसे करनी है, इन सारी बातों पे आज अपन डिस्कस करेंगे। जो बच्चे पहली बार चैनल पे हैं, जो बच्चे मुझे पहली बार सुन रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो बच्चे मेरे नियमित स्टूडेंट हैं वो वीडियो को लाइक करिए और अंत तक देखिए। interview की तैयारी करने में आपको इससे मदद मिलने वाली है। जो बच्चे पहली बार चैनल पे हैं वो इससे पहले वाले वीडियो भी डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। साथ ही आपको तैयारी करने का एक पूरा अवसर RIM Defence Academy में interview के लिए मिल रहा है। ऑफलाइन अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो बैचेज लगातार चल रहे हैं। अगर आपको ऑनलाइन तैयारी करनी है तो प्ले स्टोर से आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और उसके बाद में आप ऑनलाइन भी interview की कंप्लीट तैयारी RIM Defence Academy के साथ कर सकते हैं। जो बच्चे यूट्यूब के माध्यम से करना चाहते हैं तो वो भी चैनल को सब्सक्राइब करके लगातार हमारे साथ जुड़े रहकर अपनी तैयारी अच्छी बना सकते हैं। अगला टॉपिक है कि पुलिस की आवश्यकता और संरचना, यानी पुलिस की आवश्यकता क्यों पड़ी, तो पुलिस की आवश्यकता कानून एवं व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, जो एक्ट रूल जो बनाए जाते हैं, जो संविधान के द्वारा शासन स्थापित करने के लिए जो नियम बनाए जाते हैं, उनकी पालना करने के लिए पुलिस डिपार्टमेंट की आवश्यकता होती है। और संरचना है, उसमें हमने स्टेट पुलिस की संरचना तो देख ली थी, अब हम केंद्र की संरचना पे चलेंगे। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि पुलिस की स्थापना का उद्देश्य क्या है। तो इसका सबसे बड़ा जो उद्देश्य होता है वो तो होता है इन्वेस्टिगेशन। इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन एक वर्ड है और इसका मतलब होता है अनुसंधान करना, जांच करना। ये काम तो होता है पुलिस का। इसके अलावा इसको जो अब यूज जो किया जा रहा है ना, वो किया जा रहा है पेट्रोलिंग के लिए भी, यानी पेट्रोलिंग का काम भी है वो भी पुलिस के द्वारा ही किया जा रहा है। तो ये दो काम किए जाते हैं। पेट्रोलिंग में वो सारे काम आ जाते हैं जो अपराध होने से पहले होते हैं, जो अपराध घटित होने से पहले के जितने भी काम होते हैं उनको हम पेट्रोलिंग में मान सकते हैं। समझने के लिए सिर्फ आप दो पार्ट बना लीजिए, एक पार्ट वो जो कोई भी अपराध होने के बाद में उसकी जांच से संबंधित जितना भी काम होता है वो आपका इन्वेस्टिगेशन है, और इन्वेस्टिगेशन के अलावा पुलिस के जितने काम आपको नजर आते हैं वो सारे पेट्रोलिंग में है। पेट्रोलिंग का मतलब जिसमें आप कानून व्यवस्था स्थापित करने के लिए, अपराधियों में भय पैदा करने के लिए, जो राजस्थान पुलिस का जो मोटो है कि आम जन में विश्वास और अपराधियों में भय, यानी लोगों में एक विश्वास रहे कि हमारी सिक्योरिटी के लिए, सुरक्षा के लिए कोई डिपार्टमेंट है और अपराधी हमेशा आपसे डरे, ये राजस्थान पुलिस का उद्देश्य है। और पेट्रोलिंग के अंदर ट्रैफिक व्यवस्था है, वीआईपी की सिक्योरिटी करना है, इसके अलावा दूसरे जितने काम पुलिस के आप देखते हो, नाकाबंदी करना है, जगह जगह गश्त लगाना है, चेकिंग करना है, ये सारे काम हैं वो पेट्रोलिंग में आते हैं। और बाकी जो अपराध घटित होने के बाद जो चीजें आती हैं, जिसमें साक्ष्य एकत्रित करना है, जिसमें स्टेटमेंट लेने हैं, लोगों के बयान दर्ज करने हैं, पूरे मौका मुआयना करना है, पूरी फाइल तैयार करनी है, अपराधी को गिरफ्तार करना है, उसका मेडिकल कराना है, ये सारे काम करके उसको न्यायालय तक पहुंचा देना है, सजा उसको दिलाने तक का सारा काम है वो इन्वेस्टिगेशन में आता है। तो ये पुलिस की स्थापना का उद्देश्य है। अब अपन देखते हैं कि संविधान में पुलिस की संरचना क्या है, यानी पुलिस कितने लेवल पे काम करती है, ये चीज हमें देखनी है। पुलिस की जो संरचना है ये तीन पार्ट में है। पहली पार्ट, फर्स्ट पार्ट है वो संघ सूची में कुछ पार्ट है, पुलिस का कुछ पार्ट है वो संघ सूची में भी रखा गया है। इसके अलावा कुछ पार्ट पुलिस का है वो समवर्ती सूची में रखा गया है। जो पॉलिटी के स्टूडेंट हैं उनको आइडिया होगा थोड़ा सा, आप भी पढ़ाई कर चुके हैं, रिटर्न एग्जाम पास कर चुके हैं, आपको भी ये चीज आइडिया होगा। और तीसरी जो सूची होती है वो राज्य सूची होती है। तो राज्य सूची में तो वैसे तो पुलिस डिपार्टमेंट राज्य सूची का विषय है, लेकिन इसके कुछ भाग है वो समवर्ती सूची में भी आता है और कुछ पार्ट इसका संघ सूची में भी आता है। तो संघ सूची में कौन कौन सी चीजें आती हैं जो राष्ट्रीय सुरक्षा से जो संबंधित मामले होते हैं, जैसे निवारक नजरबंदी करना है, किसी जगह पर अगर कोई वीवीआईपी का कोई विजिट होना है या कोई ऐसा बड़ा कार्यक्रम है जिसमें कोई उपद्रव हो सकता है, कोई नक्सली इंसिडेंट हो सकता है, कोई माओवादी घटना हो सकती है, तो उनसे संभावित खतरों को देखते हुए किसी को नजरबंद कर देना, किसी को गिरफ्तार कर लेना, किसी को पाबंद कर देना, ये निवारक नजरबंदी कहलाती है। और ये काम संघ स्तर पे होता है, ये पूरे देश का केंद्रीय पुलिस करती है, जिसमें सीआरपीएफ है, बीएसएफ है, ये वाली फोर्स जो केंद्र की है वो ये काम करती है संघ सूची में। इसके अलावा जितने हथियार, एमुनेशन, गोला बारूद का जितना भी मामला होता है, जितनी भी उसके एक्ट एंड रूल बने हुए हैं, वो सारे भी संघ की सूची में आते हैं, क्योंकि ये मामले हैं ये राज्य स्तर पर निष्पादित नहीं किए जा सकते, इनके लिए केंद्र स्तर पर कानून बनते हैं, केंद्र स्तर पे ही सारी व्यवस्थाएं होती हैं, क्योंकि ये बाहर से आयात भी करने पड़ते हैं, इनकी साफ सफाई, इनका रख रखाव, ये सारी चीजें भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, मैनेज करना होता है, क्योंकि हथियार और गोला बारूद ये राष्ट्रीय स्तर का मामला है, राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला है। तो पुलिस से संबंधित ये वाला पार्ट है वो संघ सूची में जाता है। इसके बाद में समवर्ती सूची में जो पुलिस की प्रक्रियाएं दी हुई है, जिसमें एक अपराधी को दंड दिलाना है, जिसमें आईपीसी है, सीआरपीसी है, ये सारी चीजें समवर्ती सूची में है। आईपीसी और सीआरपीसी क्या होती है, मैं थोड़ा सा आपको हिंट दे देता हूं कि आईपीसी सीआरपीसी दोनों क्या होती हैं। तो आईपीसी आपका नाम पहले भी सुना हुआ होगा, ये आईपीसी है 1860, आईपीसी 1860 है और ये लागू हुई है। लागू कब हुई है ये आईपीसी, कब लागू हुई है? तो ये हुई है दोस्तों 1 जनवरी अठारह से।
और इसके अंदर क्या दिया हुआ है? इसके अंदर दिया हुआ है 511 टोटल धाराएं दी हुई है, जिनमें अपराध कितने प्रकार के होते हैं, जितने प्रकार के अपराध होते हैं उनकी परिभाषाएं दी हुई हैं और साथ में उनका दंड क्या होगा। ये पुलिस के काम की है आईपीसी, और इसकी फुल फॉर्म होती है इंडियन पेनल कोड, यानी आईपीसी, इंडियन पेनल कोड 1860। और इसका जो मुख्य काम है वो पुलिस डिपार्टमेंट को एक सहयोग करना है कि कौन सा अपराध होता है, उसकी क्या परिभाषा होती है और उसके अंदर दंड क्या दिया जा सकता है। जैसे अगर हम चोरी की बात करें तो 378 एक धारा दी हुई है आईपीसी के अंदर, 378 एक धारा दी हुई है जिसमें साफ लिखा हुआ है कि चोरी की क्या परिभाषा होगी, चोरी क्या, कौन सा काम आदमी करता है तो वो चोरी कहलाता है। उसके बाद में अगली धारा के अंदर उसका दंड दिया हुआ है कि अगर एक आदमी चोरी करता है तो उसको ये दंड दिया जाएगा। अब उसके बाद में वो दंड की प्रक्रिया कहाँ है, वो दंड कैसे दिया जाएगा, उसको गिरफ्तार कैसे किया जाएगा, उस सामान को कैसे बरामद किया जाएगा, उसको न्यायालय में कैसे भेजा जाएगा, उसका मेडिकल कैसे कराया जाएगा, हर एक चीज उसके अंदर सारी चीजों की एक प्रक्रिया दी हुई है। और उस प्रक्रिया वाले चीज का नाम है सीआरपीसी। सीआरपीसी यानी जो प्रक्रिया पुलिस अपनाती है कोई भी काम करने के लिए, अपराध घटित होने से पहले या अपराध घटित होने के बाद, वो पूरी प्रक्रिया दी हुई है सीआरपीसी में। 1973 में सीआरपीसी बनी है। इसके अंदर 565 सेक्शन दिए हुए हैं, 565 इसकी धाराएं हैं और इसमें फॉर्म भी दिए हुए हैं, 56 फॉर्म दिए हुए हैं, 56 फॉर्म्स भी इसके अंदर दिए हुए हैं सीआरपीसी में। ये क्या होते हैं फॉर्म्स? वो फॉर्म जो पुलिस डिपार्टमेंट यूज करता है। अगर एक गाड़ी को अगर सीज किया जाता है, कोई ट्रैफिक व्यवस्था में अगर कोई गाड़ी व्यवधान करती है, उसको सीज किया जाना है, तो जब वो सीज की जाएगी तो एक फॉर्म भराया जाएगा, वो फॉर्म इन्हीं में से होगा। ये 56 फॉर्म का जो परफॉर्मा दिया हुआ है सीआरपीसी में, उसी का एक फॉर्म होगा और उसमें सारी डिटेल्स होंगी, गाड़ी के मालिक का नाम, गाड़ी का नंबर, गाड़ी कब रजिस्ट्रेशन है, गाड़ी का चेसिस नंबर क्या है, उसमें फिर उसके साइन होंगे, जो सीज करेगा उसके साइन होंगे, और वो फिर एक प्रक्रिया का हिस्सा बन जाती है। तो ये काम सीआरपीसी की मदद से पुलिस करती है और इसकी मदद, आईपीसी की मदद भी पुलिस किसी भी अपराध को परिभाषित करने में और उस अपराधी को क्या दंड दिया जाए वो पता होने के लिए आईपीसी काम आती है। तो ये आईपीसी और सीआरपीसी है, ये समवर्ती सूची का विषय है, समवर्ती सूची में आती है। क्योंकि क्या होता है कि एक आदमी अगर एक स्टेट में कोई अपराध करके चला जाता है और दूसरे स्टेट में चला जाए, तो वहां जाने के बाद फिर उस पर कौन सा कानून कैसे काम करेगा, ये एक समस्या का विषय बन जाता है। क्योंकि अगर पुलिस अगर राज्य का विषय है तो राजस्थान में अलग उसकी अगर प्रक्रिया होगी, तमिलनाडु में उसकी अगर अलग प्रक्रिया होगी, तो फिर वो प्रक्रियाएं मैच नहीं होंगी और आदमी को फिर न्याय नहीं मिल पाएगा। इसलिए जितनी पुलिस की प्रक्रियाएं रखी गई हैं वो सारी समवर्ती सूची में है, जिसमें समवर्ती सूची में क्या होता है कि केंद्र भी कानून बना सकता है, केंद्र का जो कानून है वो भी लागू होता है और राज्य का कानून भी लागू होता है, तो दोनों ही होते हैं समवर्ती सूची में। तो इसी समवर्ती सूची में आईपीसी और सीआरपीसी को रखा गया है। पूरे भारत में एक जैसा ही कानून लागू है। इसके बाद जो तीसरा पार्ट है वो है राज्य सूची का। तो राज्य सूची में पुलिस, चूंकि राज्य सूची का विषय है, इससे संबंधित इनके वेतन, भत्ते, सुविधाएं, सारी चीजें राज्य तय करता है पुलिस डिपार्टमेंट का। और ये इसलिए राज्य स्तर पे रखा गया है, पुलिस को केंद्र स्तर पर संघ सूची में क्यों नहीं रखा गया, राज्य स्तर पे क्यों रखा गया है। अगला जो पार्ट है कि पुलिस को राज्य सूची में क्यों रखा गया है, तो पुलिस का जो काम है, जो अपराधों को रोकना है, अपराधों को घटित होने के बाद अपराधियों को गिरफ्तार करना है, उनको दंड दिलाना है, ये सारे काम एरिया के अनुसार डिपेंड होते हैं। यानी कि हर एक अपराधी की प्रकृति अलग अलग होती है। अगर जे एंड के की हम बात करें तो वहां आतंकवाद है, वहां अपराधी है वो एक एक दो दो की संख्या में काम करते हैं। अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ और झारखंड की तो वहां अपराधी ग्रुप्स में होते हैं, पूरा गांव का गांव अपराध करता है, सौ सौ लोग, दो दो सौ लोग नक्सली होते हैं। तो वहां अपराध करने का तरीका अलग है, वहां का अपराध घटित होने के बाद का काम अलग है। तो वहां की पुलिस और जे एंड के की पुलिस को एक जगह से नियंत्रित नहीं किया जा सकता। एक जैसे कानून दोनों जगह अलग अलग अपराध की प्रकृति होने के कारण उनको मैनेज नहीं किया जा सकता। इसलिए राज्य में ये सुविधा दी गई है, इस विषय को, पुलिस के विषय को राज्य सूची में रखा गया है, जिससे कि राज्य अपने हिसाब से, अपनी प्रकृति के हिसाब से, अपने वातावरण के हिसाब से, अपने मौसम के हिसाब से, अपने लोगों के अपराध की सोच के हिसाब से उस पर नियंत्रण रख सके और अच्छा काम कर सके। इसलिए पुलिस को राज्य सूची में रखा गया है। बट फिर भी जो कुछ पार्ट जो समवर्ती सूची में है और संघ सूची में है, ये भी हमें दिमाग में रखने हैं। इसके बाद में एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि पैरामिलिट्री क्या होती है, मिलिट्री क्या होती है और पुलिस क्या होती है। तो ये भी आपको थोड़ा सा आइडिया मैं दे देता हूं कि ये तीनों चीज क्या होती है अलग अलग। सबसे पहले हम देखते हैं कि पूरे भारत की अगर हम बात करें तो इसमें तीन स्तर हैं। पहला स्तर है जो अंतर्राष्ट्रीय मामलों में भारत की सुरक्षा करता है और उसके तीन लेवल हैं। उस जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो भारत की सुरक्षा करने वाली जो चीजें हैं उसको बोलते हैं मिलिट्री, यानी कि उसको बोलते हैं सेना, मिलिट्री उसको बोलते हैं, सेना या मिलिट्री। जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की रक्षा करती है वो सेना है, मिलिट्री है। और इसके तीन पार्ट हैं। जो भूमि वाले स्थान से, जो स्थल वाले भाग से जो रक्षा करती है उसको आर्मी बोलते हैं, जो जल वाले भाग से करती है उसको नेवी बोलते हैं, और जो आकाश वाले भाग से, वायु मार्ग से जो रक्षा करती है उसको एयरफोर्स बोलते हैं। तो आर्मी, एयरफोर्स और नेवी, ये तीन मिलिट्री में आती हैं, ये तीनों को सेना कहा जाता है। इसके बाद सेना के बाद दूसरा जो वर्ड आता है वो अर्ध सेना का आता है, उसको बोलते हैं अर्ध सेना, और ये अर्ध सेना को बोलते हैं पैरामिलिट्री।
पैरामिलिट्री, अब इसकी आवश्यकता क्यों हुई है पैरामिलिट्री की और इसका काम क्या है? तीन स्तर मैंने बताए। पहला स्तर जो बाहर से रक्षा करता है, दूसरा स्तर जो स्टेट अपने लेवल पे करते हैं। स्टेट अपने लेवल पे जो रक्षा का जो कवच है उसका नाम पुलिस रखा गया है, जो राज्य का विषय है, सब राज्य अपने अपने लेवल पे अपनी सुरक्षा करते हैं, उसको पुलिस बोला जाता है। और अब इसके बाद में कुछ स्टेट्स के अंदर इस तरह की समस्या होती है कि वहां पुलिस डिपार्टमेंट है वो एक दूसरे स्टेट्स के मामले होने के कारण या फिर आंतरिक सुरक्षा को भी पूरी मजबूती से नहीं निभा पाने के कारण उनके लिए एक अलग से बल की जरूरत महसूस की गई और उसका नाम रखा गया पैरामिलिट्री, अर्ध सैनिक बल। और उसमें सबसे पहली जो पैरामिलिट्री बनी वो 1939 में, उन्नीस सौ उनचालीस में क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस के नाम से नीमच में शुरू हुई और उसके बाद में सरदार पटेल के द्वारा उसका नाम भारत को आजाद होने के बाद रखा गया सीआरपीएफ, सेंट्रल रिजर्व पुलिस बल। यानी कि पुलिस का जो सेंटर स्तर पर, केंद्र स्तर पर जो रिजर्व बल रखा गया और उसका काम यह रखा गया कि जिस भी स्टेट के अंदर अगर जरूरत पड़ेगी पुलिस की, जहां भी अगर पुलिस डिपार्टमेंट अगर अच्छे से काम नहीं कर पाएगा तो उनकी मदद करने के लिए सीआरपीएफ को यूज किया जाएगा। जिस स्टेट में अगर इलेक्शन कराने हैं तो वो काम भी सीआरपीएफ करती है। इसके अलावा किसी स्टेट में अगर वहां की कानून व्यवस्था संभालने में दिक्कत आती है, जैसे नक्सली एरिया में छत्तीसगढ़, झारखंड में वहां की पुलिस काम नहीं कर पा रही है अच्छे से, तो उनकी मदद करने के लिए सीआरपीएफ है। जे एंड के में जो आतंकवाद है वहां भी ये काम कर रही है। उससे पहले पंजाब में जो आतंकवाद था उसके लिए सीआरपीएफ को यूज किया गया। तो इस तरह से जिस स्टेट में जहां जरूरत पड़ती है सीआरपीएफ यूज होती है। उसी की तरह, उसी की तर्ज के ऊपर पैरामिलिट्री में सीआरपीएफ के अलावा बीएसएफ का गठन किया गया, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। पहले क्या होता था, बीएसएफ से पहले जो बॉर्डर की सिक्योरिटी का काम था वो या तो स्टेट पुलिस करती थी या आर्मी के आर्मी करती थी। तो स्टेट पुलिस जब बॉर्डर को अच्छे से नहीं संभाल पाती है तो उसके लिए अलग से एक पैरामिलिट्री का निर्माण कर दिया गया और उसका नाम था बीएसएफ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। और ये भी दो जगह काम कर रही है, भारत पाक का जो सीमा है उस पे और इसके अलावा भारत और बांग्लादेश के बॉर्डर पे। इसके अलावा छोटे-छोटे लेवल पे और भी कई जगह भी यूज होती है, बट मेन काम बीएसएफ का यही है। इसके बाद तीसरी एक पैरामिलिट्री आई, उसका नाम है एसएसबी, सशस्त्र सीमा बल। और ये पैरामिलिट्री काम करती है नेपाल और भूटान का जो बॉर्डर है उस एरिया की सिक्योरिटी करना, वहां के लोकल लोगों को सपोर्ट करना। पहाड़ी एरिया होने के कारण उन लोगों में जागरूकता नहीं है तो उनको जागरूक करने में एसएसबी का रोल है पैरामिलिट्री का। इसके बाद एक पैरामिलिट्री आई आईटीबीपी। तो आईटीबीपी का नाम से ही पता चलता है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस। तो इसका काम चाइना वाला जितना भी बॉर्डर है अपना उसकी सिक्योरिटी करने का काम आईटीबीपी के पास है। इसके बाद में एक पैरामिलिट्री है सीआईएसएफ। आपको इतनी जानकारी काफी है, इनके बारे में पूरी डिटेल की जरूरत नहीं है कि ये कब बनी है, इनके अंदर क्या-क्या होता है, इन चीजों की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि सीआईएसएफ होता क्या है। तो फुल फॉर्म आपको जरूर पता होना चाहिए, सेंट्रल इंडस्ट्री सिक्योरिटी फोर्स। तो सीआईएसएफ के अंदर इसका जो काम होता है वो इंडस्ट्रीज जो केंद्र सरकार की जितनी भी बड़ी बड़ी हैं, इसके अलावा जो एयरपोर्ट्स हैं, इसके अलावा जो मेट्रोज चलती हैं, तो उनकी सिक्योरिटी का काम सीआईएसएफ के पास है। और इसके बाद इसी सीआईएसएफ की तर्ज पे अपने राजस्थान में भी एक नई पुलिस का गठन किया गया है अभी इसी बजट के अंदर, तो वो भी आपको दिमाग में यहीं से रखना है। उसका नाम है आरआईएसएफ, यानी राजस्थान इंडस्ट्रीज सिक्योरिटी फोर्स। तो इसके बारे में भी आपसे कोई चीज पूछी जा सकती है। जब सीआईएसएफ का नाम आएगा तो आरआईएसएफ का भी आपको दिमाग में रखना है। इसी बजट में घोषणा हुई है और इसकी अभी भर्ती अभी होने वाली है। इसके अलावा सीआरपीएफ का ही एक पार्ट आपको याद रखना है जिसका नाम है आरएएफ, रैपिड एक्शन फोर्स। और पहली पैरामिलिट्री ऐसी है जिसमें महिलाओं की भी अलग से बटालियन है। अब तो इसके बाद में दूसरे पैरामिलिट्री में भी महिलाएं होने लग गई, नहीं सबसे पहली जो पैरामिलिट्री थी सीआरपीएफ, जिसमें महिलाओं की अलग से बटालियन है। और उसी सीआरपीएफ का एक पार्ट रैपिड एक्शन फोर्स है, जो पूरे भारत में जहां भी दंगा फसाद होता है, जहां भी कम्युनल कहीं राइट्स वगैरह होते हैं, तो वहां उन परिस्थितियों को कंट्रोल करने के लिए आरएएफ की अलग से बटालियंस सीआरपीएफ के साथ काम करती है। इसके अलावा कहीं आपको यह भी देखने को मिलेगा कि एनएसजी भी एक वर्ड आपको मिलेगा, इसका नाम होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड। इसको भी अपन एक तरह से पैरामिलिट्री की तरह ही समझ सकते हैं। इसका हेडक्वार्टर है वो मानेसर में है और ये काम करती है वीआईपी सिक्योरिटी के अंदर, या फिर कोई विशेष जो अटैक्स वगैरह होते हैं, विशेष जो ऑपरेशन चलाए जाते हैं, जैसे बॉम्बे में हुआ था ताज होटल पर, इसके अलावा अमृतसर एयरपोर्ट पे हुआ था, इस तरह से जो स्पेशल जो ऑपरेशन चलाने पड़ते हैं उसका काम एनएसजी करती है। इसमें कमांडो होते हैं, ये पैरामिलिट्री से आते हैं इसमें और आर्मी से भी आते हैं। तो ये भी एनएसजी भी आपको दिमाग में रखना है। इसी तरह का एक नाम आपके सामने आएगा एसपीजी, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप। तो ये भी है वो सिर्फ पीएम की सिक्योरिटी में, वीवीआईपी जो लोग होते हैं उनकी सिक्योरिटी में काम करती है। एक इसी तरह का नाम एक एसडीजी भी आपको सुनने को मिल सकता है, जो अभी भी बनाया गया है एक बटालियन, स्पेशल ड्यूटी ग्रुप, ये भी पैरामिलिट्री से निकला है और ये भी वीआईपी सिक्योरिटी दिल्ली में देखता है। इसके अलावा इनसे संबंधित और भी कुछ चीजें हैं, वो इनकी पूरी डिटेल मैं कल आपको बता दूंगा, जिसमें आईबी है, सीबीआई है। नेक्स्ट क्लास में अपन इनके बारे में बात करेंगे। तो अभी पैरामिलिट्री आपको थोड़ा सा समझ में आ गया होगा, मिलिट्री, पैरामिलिट्री और पुलिस, इन तीनों में आपको अंतर समझना है कि मिलिट्री जो होती है वो बाहर से रक्षा करती है, पैरामिलिट्री जो होती है वो स्टेट्स पर कंट्रोल रखती है, एक तरह से जिस स्टेट में जरूरत पड़ती है वहीं जाती है, वहीं पुलिस को सपोर्ट करने का काम करती है। और तीसरा लेवल पुलिस जो राज्य सूची का विषय है, जो पुलिस है वो राज्य सूची में आता है। इतना आपको पता होगा तो आपका आराम से काम चल सकता है। बहुत ज्यादा इसमें आपको एक्सपर्ट बनने की जरूरत नहीं है।
और मैं भी सिर्फ ये मेरे अनुभव के आधार पे आपसे सिर्फ शेयर कर रहा हूं कि मुझे जितना पता है उसका अगर कुछ हिस्सा भी आपके अगर दिमाग में रहेगा तो वो भी आपके लिए पर्याप्त है। कंप्लीट चीजें आपसे आशा नहीं की जाती है कि, और ऐसा भी नहीं है कि आप इनके लिए मना ही कर दो कि नहीं सर मैं सीआरपीएफ को क्यों जानूं या मैं बीएसएफ को क्यों जानूं, क्योंकि आप भारत के नागरिक हैं और आपकी भी जिम्मेदारी कहीं ना कहीं सिक्योरिटी में बनती है। और आप अब तो जब सब इंस्पेक्टर बनना चाहते हैं तब तो आपको इनके बारे में पता होना चाहिए। अगर इससे ज्यादा जानकारी चाहिए तो आप गूगल से सीधा भी सर्च कर सकते हो। जिस टॉपिक की आपको कम जानकारी है उसको तुरंत गूगल पे सर्च करिए और उसके बारे में अपना ज्ञान आप जितना बढ़ाते जाएंगे उतना ही कम होता है। कोई किस, कोई भी ऐसा नहीं होता है जो पूर्ण रूप से हर चीज के बारे में जिसको पता होता है। तो आप भी अपना ज्ञान जितना टाइम होता है उतना बढ़ा सकते हैं। अब इसके बाद जो एक police act के बारे में जो मैं बात कर रहा था आपसे, 1861 का एक police act है, Indian, Indian councils act, councils act 1861, और इसी का नाम police act है। और ये बनाया गया था पार्लियामेंट ऑफ यूके के द्वारा, यूनाइटेड किंगडम के द्वारा, वहां की संसद के द्वारा भारत में किस तरह से पुलिस व्यवस्था होगी उसके लिए एक एक्ट बनाया गया 1861 में, जब हम अंग्रेजों के गुलाम थे। और उस समय जो पुलिस के लिए जो एक्ट बनाया गया वही एक्ट हम आज तक ढोते आ रहे हैं, आज तक उसी के अनुसार अपना काम चल रहा है पुलिस व्यवस्था। और उसमें उस समय ये जो बनाया गया था ना, इसके बाद में इसमें कई अमेंडमेंट्स भी अब तक हो चुके हैं, बट फिर भी इसको पूरी तरह से रिप्लेस नहीं किया गया है। और इसका जो मेन जो मकसद था वो अंग्रेजों का मकसद ये था कि भारत के अंदर ऐसी पुलिस व्यवस्था हो जिससे वो लोग दबे रहे, उन लोगों को दबाया जा सके, उन लोगों पर कंट्रोल किया जा सके, उन लोगों पर राज किया जा सके लंबे समय तक। इस तरह से उनकी पॉलिसीज बनी हुई थी और वही पॉलिसी हम आज तक फॉलो करते आ रहे हैं। इसीलिए पुलिस की जितनी भी समस्याएं हैं, आगे पुलिस की समस्याओं से संबंधित भी हम बात करेंगे, तो उनमें सारी चीजें आपको वही काम आने वाली हैं। पुलिस की क्या-क्या समस्याएं हैं, सबसे बड़ी समस्या का जड़ तो ये 1861 का police act है और इसकी जो जो चीजें गलत थी वो चीजें ही पुलिस को परेशान कर रही है, उसी की वजह से पुलिस अपना काम सही से नहीं कर रही है। अब इसमें क्या-क्या समस्याएं हैं उन पे हम एक-एक पे बात कर लेते हैं। तो police act क्या है ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। इससे पहले 1829 में ब्रिटेन ने अपने लिए जो police act बनाया उसमें उन्होंने police act के अंदर जो कमिश्नर प्रणाली है जिसमें इन्वेस्टिगेशन पे ज्यादा जोर दिया जाता है, उन चीजों पे ज्यादा जोर दिया। और उसके बाद में 1861 में जब भारत के लिए जब ये एक्ट बनाने की बात आई तो उन्होंने पेट्रोलिंग पे ज्यादा जोर दिया। उन्होंने ऐसी पुलिस की व्यवस्थाएं बनाई कि इन्वेस्टिगेशन और पेट्रोलिंग ये दोनों काम एक ही आदमी करे, और वो ज्यादा पढ़ा लिखा होने की जरूरत नहीं है, वो बड़ा हो, लंबा चौड़ा हो, भागने में सक्षम हो, जिसका फिजिकल अच्छा हो, वो लोग पुलिस में जाएं। और आज तक हम उसी चीज को फॉलो करते जा रहे हैं। आज तक हम अभी जाके थोड़ा थोड़ा चेंज होने लगा है, बट काफी दिनों तक हम इसी चीज को फॉलो करते रहे कि जो फिजिकल पुलिस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता था। 97 तक 97 तक पुलिस से पहले पुलिस डिपार्टमेंट में लिखित एग्जाम नहीं होता था कांस्टेबल के लिए, सिर्फ जो भागने दौड़ने में फिट है वो ही पुलिस में जाता था। अब धीरे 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 इसमें जैसे जैसे शिक्षा का सुधार हुआ है, धीरे धीरे लोगों को ये चीज समझ में आने लगी है कि पुलिस डिपार्टमेंट कैसा होना चाहिए, तब से जाके ये चीजें चेंज हुई हैं। और अब थोड़े से पढ़े लिखे लोग भी पुलिस में आने लग गए और उसकी वजह से काफी सुधार भी हो रहा है। कई अमेंडमेंट आए, कई सुधार आयोग भी आए, उनके बारे में भी अपन बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में कि कौन कौन से सुधार आयोग हैं। बट ये सारी चीजें समझने के बाद आपको ये चीज समझ में आ जाएगी कि 1861 का police act क्या कमियां हैं उसके अंदर, पुलिस के सामने क्या क्या समस्याएं हैं और उनका सुधार हम कैसे कर सकते हैं, क्या सुझाव हम दे सकते हैं उसके लिए। तो वो सुझाव, उसकी कमियां और police act की कमियां, पुलिस की समस्याएं, ये सब चीजें इन आठ पॉइंट्स में क्लियर हो जाएंगी आराम से। ये आठ चीजें आप समझ लो। इसके बाद में इनमें जो चीज मैं आपको समझाना चाहता हूं वो आपको कई जगह काम आने वाली है, कई क्वेश्चंस का जवाब आपको एक साथ मिल जाएगा जो पुलिस से संबंधित है। तो पेट्रोलिंग और इन्वेस्टिगेशन का एक ही होना, पहले भी मैं बता चुका हूं कि पुलिस डिपार्टमेंट का जो काम होता है वो मेन काम, मुख्य काम होता है इन्वेस्टिगेशन का। जबकि जो 1861 का जो police act जो बनाया गया, अंग्रेजों ने जो police act जो बनाया, उसमें पेट्रोलिंग और इन्वेस्टिगेशन को एक ही जगह शामिल कर दिया, एक ही जगह उसके लिए अलग अलग व्यवस्थाएं नहीं की। जबकि अब जो कमिश्नरेट जो प्रणाली जो अपनाई जाती है, जहां जहां कमिश्नरेट प्रणाली लागू की जा रही है वहां इन दोनों को अलग अलग रखने की व्यवस्थाएं की जा रही हैं। इसीलिए कमिश्नर प्रणाली बेस्ट है बाकी पुलिस व्यवस्था से। ये चीज भी आपको साथ साथ समझते जाना है कि कमिश्नर प्रणाली में क्या फायदा है। तो यही फायदा आप बता सकते हो कि वहां पेट्रोलिंग के लिए और इन्वेस्टिगेशन के लिए अलग अलग स्टाफ होता है, अलग अलग लोग काम करने वाले होते हैं। इसके बाद दूसरी जो व्यवस्था थी वो है नीति निर्धारण निर्माण संस्था का नहीं होना। पुलिस डिपार्टमेंट के लिए कोई नीति निर्माण करने वाली कोई संस्था अलग से नहीं है। नीति निर्माण का मतलब होता है, नीति निर्माण का मामला होता है कि कौन सा आदमी क्या काम करेगा, ये कोई डिसाइड करने के लिए कोई संस्था नहीं है। एक आदमी कभी ट्रैफिक पुलिस में चला जाता है, कभी वीआईपी सिक्योरिटी में भेज दिया जाता है उसको, कभी उसको इन्वेस्टिगेशन में लगा दिया जाता है। अब एक आदमी जो रोज पेट्रोलिंग करता है, जो रोज डंडा लेके कहीं खड़ा होता है, उसी आदमी को अगर इन्वेस्टिगेशन में लगा दिया जाएगा तो उससे पुलिस की छवि खराब होती है, क्योंकि उसको अनुभव नहीं है इन्वेस्टिगेशन का, उसको पता नहीं है लोगों से कैसे बात करना है, पढ़े लिखे लोगों से कैसे बिहेव करना है, वो उसको पता नहीं है, क्योंकि वो कम पढ़ा लिखा है। और यही कारण है कि नीति निर्माण संस्था के नहीं होने की वजह से पुलिस डिपार्टमेंट की बार-बार छवि खराब होती है। बार-बार ऐसे एग्जाम्पल समाज में देखने को मिलते हैं जिसमें पुलिस की छवि खराब होने के उदाहरण मिलते हैं। उसके पीछे यही कारण है, बात अच्छे से नहीं कर पाते हैं। वैसे और भी कई कारण हैं, बट धीरे-धीरे आप समझते जाओगे तो एक-एक चीज आपके समझ में आने लगेगी। तो नीति निर्माण संस्था का नहीं होना, और ये इसलिए नहीं बनाया गया था, अंग्रेजों ने इसलिए नहीं बनाया था कि जिससे एक ही आदमी से सारे काम कराएंगे तो वो ज्यादा अच्छा कर सकता है, उससे बजट एक्स्ट्रा नहीं लगेगा और ज्यादा काम उनको पेट्रोलिंग का ही करना था। अंग्रेजों के जमाने में जब ब्रिटिश राज था उस समय पेट्रोलिंग का काम ज्यादा था, इन्वेस्टिगेशन का काम ज्यादा नहीं था। और इसीलिए क्योंकि लोगों में एक भय था, एक डर था, पुलिस लोगों को दबा के रखती थी, डरा के रखती थी, और इसलिए इन्वेस्टिगेशन अपराध होने ही नहीं देते थे, उससे पहले ही अपराध पे कंट्रोल करके रखा जाता था, लोगों को दबाया जाता था। इसके बाद पुलिस के विरुद्ध कोई कंप्लेंट नहीं हो सकती, ये भी 1861 का जो हमारा police act है उसी में ये व्यवस्था की गई है। और ये व्यवस्था क्यों की गई है ये भी अभी आपको समझ में आने लगे, लग जाएगा, क्योंकि पुलिस डिपार्टमेंट अगर कोई इन्वेस्टिगेशन करता है, कोई भी पेट्रोलिंग का काम कर रहा होता है, तो उसके खिलाफ कहीं भी आप कंप्लेंट नहीं कर सकते। अभी उसमें कंप्लेंट के लिए उच्च अधिकारियों को सिर्फ कर सकते हो, तो वो भी उच्च अधिकारी भी जरूरी नहीं है कि वो आपका पक्ष ले, वो हो सकता है कि अपने डिपार्टमेंट के ऑफिसर का ही पक्ष ले। तो अलग से कोई संस्था ऐसी नहीं है। धीरे-धीरे इसमें अलग से भ्रष्टाचार के खिलाफ जो मामले होते हैं उनके लिए संस्थाएं बना दी गई हैं। धीरे-धीरे मानवाधिकार आयोग इसमें काम करने लग गया है। तो कंट्रोल किया जा रहा है पुलिस पे, बनाया जा रहे हैं सारी चीजें, लेकिन वो अमेंडमेंट से बनाए जा रहे हैं। जो पुराना जो police act है उसमें पूरी तरह से सुधार करने की जरूरत है, यानी कि पुलिस के विरुद्ध कोई कंप्लेंट नहीं हो। इसी वजह से पुलिस कई बार कई मामलों में लोगों को डराती है, दबाती है, और पुलिस का इसीलिए पुलिस का लोगों में भय होता है, और इसीलिए पुलिस की छवि, पुलिस की को लोग अच्छी नजरों से ज्यादा नहीं देखते हैं। आपको इन चीजों को किस तरह से पेश करना है ये आपकी कला होगी। किसी भी डिपार्टमेंट को आप पूरी तरह बुरा नहीं बता सकते, किसी को भी आप अच्छा नहीं बता सकते, बट अपने जो विचार हैं वो आपको मिक्स करके रखने हैं। अब वो आपकी कला में शामिल होगा कि आप इनको किस तरह से इनको प्रस्तुत करेंगे, किस तरह से उनको बताएंगे, आप पे डिपेंड करता है। इसके बाद कार्मिक मामलों के लिए कोई व्यवस्था नहीं है। 1861 का जो police act है उसमें कार्मिक मामलों का मतलब है कि जो पुलिस डिपार्टमेंट में जो लोग काम करते हैं उनके लिए न कोई ड्यूटी के आवर्स फिक्स हैं, जहां कमिश्नरेट प्रणाली है वहां जरूर अभी ये व्यवस्था धीरे धीरे करने लग गए हैं लोग कि दिल्ली पुलिस में या बॉम्बे पुलिस में इनमें ड्यूटी के आवर्स वगैरह कुछ फिक्स किए जा, जा रहे हैं धीरे धीरे, लेकिन बाकी पुलिस के अंदर ऐसा नहीं होता है। जो सिविल पुलिस है उसका कोई ड्यूटी के आवर्स कोई निश्चित नहीं होते हैं। भर्ती के लिए, उनके वेतन के लिए, उनकी छुट्टियों के लिए, उनकी ड्यूटी के लिए, उनके वेलफेयर के लिए, उनके लिए कोई व्यवस्था नहीं है। पहले भी हमने देखा कि नीति निर्माण संस्था तो है ही नहीं, इसके अलावा कार्मिक मामलों के लिए भी कोई व्यवस्था अलग से नहीं की गई है, जिससे काम प्रभावित होता है, जिससे एक आदमी जब 24 घंटे काम करता है तो उसका असर पब्लिक पे दिखता है और पब्लिक को वो उसी तरह से व्यवहार करता है, उसी तरह से चिड़चिड़ा होता है, उसी तरह से गुस्सा करता है, और इस वजह से क्या होता है कि पुलिस की छवि भी खराब होती है। तो ये चीजें हम पुलिस की छवि में भी यूज कर सकते हैं कि कौन से वो कारण है जिनसे पुलिस की छवि खराब हो रही है, या कौन से वो कारण है जिससे पुलिस डिपार्टमेंट अच्छा काम नहीं कर पा रहा है, या कौन से वो सुझाव आप दे सकते हो। तो सुझाव में भी आप इनको सुझाव की तरह से भी यूज कर सकते हो कि पुलिस डिपार्टमेंट के लिए अलग से कंप्लेंट अथॉरिटी होनी चाहिए, पुलिस डिपार्टमेंट के लिए अलग से कार्मिक मामलों के लिए कोई संस्था होनी चाहिए, कोई आयोग ऐसा बना हुआ होना चाहिए जिससे उनके कार्मिक मामले सारे देखे जा सके, और इन्वेस्टिगेशन और पेट्रोलिंग अलग अलग होना चाहिए जो कमिश्नरेट प्रणाली में होता है। तो कई क्वेश्चंस का जवाब इन पॉइंट्स से आपके सामने धीरे धीरे आ जाएगा, आपके दिमाग में आ जाएगा अगर आप एक एक चीज को अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे तो। उसके बाद में बजट का एक बहुत बड़ा अंतर होता है। बजट का अंतर का मतलब यह होता है कि पुलिस डिपार्टमेंट के जो दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट तो होता है उसका नाम तो है सिविल पुलिस सीपी, और उसका काम होता है इन्वेस्टिगेशन करना, जो पुलिस स्टेशन में काम करते हैं। और दूसरा जो पार्ट होता है उसका नाम होता है पेट्रोलिंग करना, पेट्रोलिंग करना या आर्म्ड पुलिस, यानी कि जिस तरह से आरएसी राजस्थान आर्म्ड कांस्टेबुलरी। तो ये जो आरएसी होती है और जो सीपी होती है, इनमें बजट का बहुत बड़ा अंतर होता है, और उसी अंतर के कारण भी पुलिस डिपार्टमेंट अच्छे से काम नहीं कर पाता। और ये बजट का अंतर कहां से आया? तो ये 1861 के police act की वजह से आया। ये इन्वेस्टिगेशन का काम करते हैं, ये आरएसी बटालियन से ये क्या काम करती है, ये लोगों को दबाने का काम इनसे लिया जाता था अंग्रेजों के समय। अंग्रेज ये चाहते थे कि लोगों को दबाया जाए, जहां भी लोग इकट्ठे हों, प्रदर्शन करें, धरना दें, वहां लोगों के ऊपर लाठियां बरसाई जाएं जिससे कि उनकी हिम्मत ही नहीं हो, और इसलिए वो ज्यादा खर्चा करते थे आरएसी बटालियंस के ऊपर। और आज भी लगभग वही परिपाटी चल रही है कि यहां बजट का ज्यादा हिस्सा यूज किया जाता है, जबकि उनके पास काम ज्यादा नहीं होता है। जब आंदोलन होता है, प्रदर्शन होते हैं, चुनाव होते हैं, उसी समय काम करते हैं, बाकी टाइम में वो रेस्ट करते हैं, फिर भी उनको ज्यादा बजट दिया जाता है और जो सिविल पुलिस है उसको कम बजट दिया जाता है। ये बजट का जो अंतर है ये भी पुलिस के लिए खतरनाक है और इसका कारण 1861 का police act ही है। तो ये police act की कमी है। अब इसमें सुधार करने के लिए क्या किया जा रहा है? इसमें सुधार करने के लिए जो कमिश्नरेट प्रणाली है उसमें ऐसा किया जाता है। उसमें क्या किया जाता है कि सिविल पुलिस के ऊपर, इन्वेस्टिगेशन के ऊपर ज्यादा बजट खर्च होता है, उसके लिए ज्यादा सुविधाएं होती हैं, और जो पेट्रोलिंग वाला मामला है, जो आरएसी बटालियंस वगैरह जो काम करती हैं, उनमें कम बजट दिया जाता है। इसीलिए कमिश्नर प्रणाली है वो बाकी पुलिस से अच्छी मानी जाती है। अब इसमें यह भी पूछा जा सकता है कि क्यों नहीं सब पूरी राजस्थान पुलिस को ही कमिश्नरेट प्रणाली लागू क्यों नहीं कर दी जाती, तो इसके लिए बजट ज्यादा चाहिए। जब एक ही आदमी से हम सारे काम कराएंगे तो कम आदमियों में काम चल सकता है, और अगर दोनों को हम अलग अलग कर देंगे, सिविल पुलिस करेगा वो सिविल पुलिस में रहेगा, जो पेट्रोलिंग करेगा वो पेट्रोलिंग में ही रहेगा, तो ज्यादा लोगों की जरूरत पड़ेगी, ज्यादा सुविधाओं की जरूरत पड़ेगी और उसमें बजट ज्यादा चाहिए। तो बजट के अभाव के कारण पूरे राजस्थान में है वो कमिश्नरेट प्रणाली लागू नहीं की जा सकती। और ये अंतर है पुलिस में और कमिश्नर प्रणाली में, और इसीलिए कमिश्नर प्रणाली है वो ज्यादा बेहतर है, ज्यादा उसका रिजल्ट अच्छा मिलता है, क्योंकि उसमें जो आदमी ट्रैफिक में है तो वो ट्रैफिक में ही काम करेगा, जो आदमी इन्वेस्टिगेशन में है तो वो इन्वेस्टिगेशन ही करेगा, जो आदमी वीआईपी की सिक्योरिटी में है तो वो वीआईपी की सिक्योरिटी में ही रहेगा, उनको मिक्स नहीं किया जाता है। और उनके पास सुविधाएं भी ज्यादा होती है क्योंकि बजट ज्यादा होता है। जो कमिश्नर प्रणाली है उसमें बजट ज्यादा होता है, बजट ज्यादा मिलने की वजह से उनके पास अच्छी गाड़ियां हैं, उनके पास कम्युनिकेशन के अच्छे साधन हैं, उनके पास उनकी सुविधाओं का ज्यादा ध्यान दिया जाता है, उनके वेतन भत्तों पे ज्यादा ध्यान दिया जाता है। इसीलिए कमिश्नर प्रणाली बेहतर है, बेस्ट है बाकी सिविल पुलिस से। तो ये जवाब आप दे सकते हो किसी भी तरह से घुमा के कि इस तरह से कमिश्नर प्रणाली लागू नहीं की जा सकती। और कमिश्नर प्रणाली ज्यादातर वहां लागू की जाती है कि जहां अपराध सेंसिटिव होते हैं। अगर ग्रामीण एरिया की हम बात करें तो वहां अपराध हैं वो सेंसिटिव नहीं होते हैं। अगर हम शहरी क्षेत्र की बात करें, घनी आबादी वाले क्षेत्र की बात करें, तो वहां का अपराध है वो ज्यादा लोगों को प्रभावित करता है, ज्यादा लोगों को प्रभावित कर सकता है, इसलिए वहां कमिश्नर प्रणाली की ज्यादा आवश्यकता होती है। और सिविल जो ग्रामीण एरिया है वहां के अपराध हैं वो की प्रकृति अलग होती है, इसलिए वहां कमिश्नर प्रणाली की आवश्यकता नहीं होती है। इसके बाद में सिविल प्रशासन से झगड़ा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिविल प्रशासन से झगड़े का मतलब यह है कि जब अंग्रेजों ने 1861 में जब ये एक्ट बनाया था तो उनका ये मानना था कि जो पेट्रोलिंग में जो लोग लगेंगे, जो लोग पुलिस की व्यवस्था को जो लोग देखेंगे, वो लोग हैं उनको पावर कम देना है, और जो लोग सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के होंगे, जो ऑफिसर होंगे सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के, तो उनको पावर ज्यादा दी थी। वो अंग्रेज होते थे, जो ऑफिसर होते थे वो अंग्रेज होते थे, जो पुलिस का काम करते थे, जो पेट्रोलिंग का काम करते थे, जो लोगों के ऊपर डंडे बरसाते थे, वो भारतीय लोग होते थे। तो उन्होंने क्या किया था कि अंग्रेजों के पास ज्यादा पावर कर दी। आज वही असर लगातार चलता जा रहा है। जो भारतीयों का रोल एक तरह से जो पुलिस का जो रोल करते हैं, उसका जो सर्वोच्च जो अधिकारी होता है उसको एसपी बोल सकते हैं हम, समझना इस चीज को, उसको बोल सकते हैं एसपी।
और इसी का जो सिविल प्रशासन का जो अधिकारी होगा उसका नाम है डीएम, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या जिला कलेक्टर। तो ये मान लो अंग्रेज है और ये मान लो भारतीय है, ये स्थिति होती है। पूरी पुलिस व्यवस्था की जो जिम्मेवारी जो आती है ना, जो उत्तरदायित्व जो आता है ना, वो तो होता है एसपी का। अगर किसी भी जिले के अंदर अगर कानून व्यवस्था की स्थिति खराब होती है तो उसकी जिम्मेदारी आती है एसपी के ऊपर, और उस पे जो पूरी जिले की जो कानून व्यवस्था का जो कंट्रोलर जो होता है, जिसके पास सत्ता होती है, वो होता है दोस्तों डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास, वो होता है जिला कलेक्टर के पास। यानी पावर सारी होती है कलेक्टर के पास और काम पूरा करना पड़ता है और जिम्मेवारी सारी आती है एसपी के पास। तो अब जब सत्ता का जब इस तरह से बिखराव हो गया, जब एसपी के पास गोली चलाने का पावर ही नहीं है, किसी राइट को दबाने का अधिकार ही उसके पास नहीं है, तो वो पूरा आश्रित होता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के ऊपर, कलेक्टर के ऊपर। और ये माना जाता है कि इनके पास ज्यादा दिमाग होता है, इसके पास कम दिमाग होता है, तो ये अंग्रेज है और ये भारतीय है। इस वजह की वजह से ये बनाया था 1861 में, इस तरह से उन्होंने कानून बनाया था। तो ये कानून में बहुत बड़ी कमी है, आज भी उसी को हम फॉलो कर रहे हैं, नहीं तो क्यों नहीं एसपी कोई पावर हो सारा। और कमिश्नर प्रणाली में यही होता है, यही अंतर होता है। जो मजिस्ट्रेट का जो पावर होता है वो पुलिस के पास ही होता है, इसीलिए कमिश्नर प्रणाली बेहतर है, बेस्ट है, क्योंकि कमिश्नर प्रणाली के अंदर जो पुलिस के जो सर्वोच्च अधिकारी होते हैं, जो अधिकारी होते हैं, उनके पास में मजिस्ट्रेट का भी पावर होता है। जबकि जहां कमिश्नरेट प्रणाली लागू नहीं होती है वहां पुलिस डिपार्टमेंट के पास मजिस्ट्रेट के पावर नहीं होते हैं, उनके सिविल अथॉरिटी के पास मजिस्ट्रेट के पावर होते हैं और उनके अंडर पुलिस को काम करना पड़ता है। कमिश्नरेट प्रणाली में ऐसा नहीं होता है, ये भी आप समझ लीजिए। इसीलिए कमिश्नर प्रणाली है वो बेहतर तरीके से काम कर सकती है। और अगर आपसे पूछा जाए कि police act में क्या कमी है तो उसके लिए आपका सुझाव क्या होगा, तो यही सुझाव होगा कि जिसके पास उत्तरदायित्व है उसी के पास सत्ता होनी चाहिए। जिसके पास, जिसको ये काम करना है, जिसको कानून व्यवस्था की पूरी व्यवस्था देखनी है, उसी के पास पूरा पावर होना चाहिए, तब वो अच्छे से काम कर सकता है। एक एसपी को कब गोली चलानी है ये डीएम पे डिपेंड होता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ये तय करता है कि अब आपको गोली चलानी है, अब आपको नहीं चलानी है। और यही झगड़ा, ये सिविल प्रशासन के साथ पुलिस का झगड़ा इसी क्रम में नीचे तक आता जाता है। अब इसको समझने के लिए यहां एसपी साहब और डीएम साहब के बीच में झगड़ा चल रहा है। नीचे अगर हम उपखंड स्तर पे आएंगे तो एसपी साहब की जगह डीएसपी साहब आ जाएंगे और डीएम साहब की जगह एसडीएम साहब आ जाएंगे। यानी ये एसडीएम साहब फिर डीएसपी साहब को ऑर्डर देंगे, तभी वहां कानून व्यवस्था की गोली चलेगी या कोई भी काम किया जाएगा। तो सेम यहां भी झगड़ा मिलेगा। इसके बाद में सिविल प्रशासन से झगड़ा इससे नीचे स्तर पे आएंगे, एसएचओ साहब पे, एसएचओ साहब या इंस्पेक्टर साहब या सब इंस्पेक्टर साहब, उनको उनके लिए आपके सिविल अथॉरिटी में तहसीलदार हो सकता है, बीडीओ हो सकता है, या जो भी उस लेवल का उस रैंक का जो सिविल प्रशासन का अधिकारी होगा वो इसको कंट्रोल करेगा एसएचओ को। तो यहां भी वही लड़ाई रहती है और ये लड़ाई उस समय तो और भी उग्र रूप ले लेती है जब किसी भीड़ के लिए एक सब इंस्पेक्टर साहब वहां हैं और उनको ऑर्डर देने के लिए कोई एकदम से सिविल जिसका प्रशासन से ही लेना देना नहीं है उसके पास भी मजिस्ट्रेट के पावर होते हैं। वो किसी कॉलेज का प्रिंसिपल हो सकता है, किसी स्कूल का हेडमास्टर हो सकता है, वो पावर वो पावर देता है एसएचओ को, सब इंस्पेक्टर को। चुनाव के दौरान विशेष स्थिति कई बार ऐसी बनती है जिसमें पुलिस को पत्थर खाने पड़ते हैं, पुलिस को गोली खानी पड़ती है। उसके पीछे रीजन यही है कि वहां सिविल अथॉरिटी के पास पावर होता है वो ऑर्डर देने का, और वो ऑर्डर जल्दी नहीं देते हैं, वो डरते हैं अपनी नौकरी के चक्कर में, और पुलिस डिपार्टमेंट अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकता। और यही काम कमिश्नरेट प्रणाली में होता है। एक डीवाईएसपी के पास भी कम, इसका डीवाईएसपी के पास भी मजिस्ट्रेट पावर होता है, तो एसपी के पास भी मजिस्ट्रेट पावर होता है, और उससे ऊपर वाले अधिकारियों के पास भी मजिस्ट्रेट के पावर होते हैं। तो इस ले, इस वजह से सिविल प्रशासन से झगड़ा किसने करवाया? 1861 के एक्ट ने करवाया, अंग्रेजों के उस कानून ने करवाया, और अभी तक भी हम इसको लगातार ढोते जा रहे हैं। जहां कमिश्नरेट प्रणाली लागू हो गई वहां ये झगड़ा खत्म हो रहा है धीरे धीरे, उस जगह ये झगड़ा धीरे धीरे खत्म हो रहा है, इसीलिए कमिश्नरेट प्रणाली बेस्ट है। शायद मैं समझा पाया हूं आपको। अब अगला और लास्ट जो इसमें एक पॉइंट और बच गया वो है कार्यकाल की स्थिरता नहीं है। यह भी बहुत बड़ा पॉइंट है पुलिस डिपार्टमेंट के लिए। 1861 के कानून में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं की गई कि एक पुलिस का अधिकारी या एक पुलिस का कर्मचारी वो कितने दिनों तक उस जगह पे रहेगा। बाकी कई डिपार्टमेंट्स में ये सिक्योरिटी होती है कि एक बार अगर किसी जगह आपकी पोस्टिंग हो गई तो दो साल के लिए या तीन साल के लिए आप वहां रहने वाले हैं। लेकिन पुलिस डिपार्टमेंट में कोई पता नहीं है, आज आप गए और अगले दिन भी आपका ट्रांसफर हो सकता है, राजनीतिक कारणों से हो सकता है या पुलिस के उच्च अधिकारियों के द्वारा किया जा सकता है, किसी भी वजह से ऐसा किया जा सकता है। तो पुलिस का का कोई स्थिर उसका कार्यकाल नहीं होता है, इस वजह से भी पुलिस की ये कमी भी आप बता सकते हो और यही सारे पॉइंट आप कमियों में भी शामिल कर सकते हो। जब आपसे पुलिस डिपार्टमेंट में क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं उनमें भी आप ये चीजें सारी बता सकते हो। पुलिस डिपार्टमेंट के लिए आपके क्या क्या सुझाव हैं तो भी आप इन्हीं पॉइंट्स को यूज कर सकते हो। और पुलिस 1861 के कानून में क्या कमियां हैं तो भी आप इन सारे पॉइंट्स को मिक्स करके समझा सकते हो। तो ये आइडिया मैंने आपको दे दिया, काफी क्वेश्चंस का जवाब आपको इस मैटर से मिल गया होगा या मिल जाएगा। एक बार में हो सकता है नहीं मिले, थोड़ा सा समझोगे दोबारा सुनोगे तो आराम से मिल जाएगा। अब इसके बाद में अपन अगली क्लास में, जो नेक्स्ट क्लास होगी इससे आगे, उसमें अपन देखेंगे कि स्मार्ट पुलिसिंग क्या होती है।
सीएलजी क्या होता है, पुलिस मित्र का क्या रोल होता है पुलिस डिपार्टमेंट के लिए, ये भी बहुत जरूरी चीजें हैं। इसके बाद में डेजर्ट पुलिसिंग क्या होता है, पीपीपी मॉडल क्या होता है। आज की क्लास की चर्चा अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए और दूसरों तक भी ये जानकारी पहुंचाइए। Rajasthan police sub inspector interview की तैयारी आप RIM Defence Academy के साथ कर रहे हैं। आपके पास तीन ऑप्शन है इंटरव्यू की तैयारी करने के। ऑफलाइन बैचेज लगातार चल रहे हैं जयपुर में, हॉस्टल फैसिलिटी है गर्ल्स एंड बॉयज दोनों के लिए, यहाँ की भी आप तैयारी कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है, प्ले स्टोर पे जाना है, RIM Defence Academy ऐप है, उस ऐप को डाउनलोड करके भी आप ऑनलाइन तैयारी मामूली से खर्चे पे आप कर सकते हैं इंटरव्यू की। और जो बच्चे थोड़ा सा भी खर्चा वहन नहीं कर सकते उनको भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लगातार मेरी क्लासें यूट्यूब पर भी बिल्कुल उपलब्ध हैं, वहां से भी आप सारी क्लासें फॉलो करके आराम से अपनी इंटरव्यू की तैयारी अच्छी कर सकते हो। Rajasthan police sub inspector के लिए नए बैच नई वैकेंसी के लिए भी शुरू हो चुके हैं जयपुर में, तो यहाँ के आप ऑफलाइन ऑनलाइन किसी भी माध्यम से आप नए बैच में भी तैयारी कर सकते हो। कैसी लगी जानकारी मेरी, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, thank you, धन्यवाद।